हलो एवरिवान मैं हूँ अनिल पाटिदार मैगनेट ब्रेंज हिंदी में आपका स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग क्या सीखने वाले हैं आज हम लोग बात करेंगे कक्षा आठवी के सामाजिक विज्ञान के अंतरगत नागरिक शास्त्र हमार नंबर 6 की जिसका नाम है हमारी आपराधिक प्रणाली न्याय प्रणाली हमारी आपराधिक न्याय प्रणाली दोस्तों यह शब्द पढ़ने में थोड़ा सा नया लग रहा है कि यह क्या है लेकिन वास्तों में आप सभी लोग मुवीज बगर तो देखते ही हो फिल्मों मे अगर को पकड़ा जाता है तो तक वही रहता है तो तो हमारी नयाय आपरादिक न्याय-प्रणाली का मतलब सीडी सी बात है कि हमारी देश में जो भी अपराद करता है उस अपरादी को सजा देने की प्रोसेजर किस तरह से फॉलो की जाती है इसमें इसी के बर्म बताया गया है तो एक एक करके पहले देखते हैं आज हम लोग शुरू करेंगे इसका परीचाइग कि हम इस अध्याय में एक्षॉल में पढ़ने क्या कवाले हैं कौन-कौन से वो छोटे-छोटे तॉपिक से जो important है जिसको हम लोग इस अध्याय के अंदरगत पूरी तरह से इसकी चर्चा करने वाले हैं तो देख लेते हैं सभी topics की बात कर लाता है पहला हमारा टॉपिक रहेगा जिसका नाम है हमारी आप परादिक न्याय प्रनाली केसी है पहला रहता है यारे अध्याय क फोरि करती है और वो पर की और रेकिन करती है कि वहुआ जाता है और यो इस BENE станет कुछ machi सब्सक्राब करेंगे कि कहां तक हमारी आप रडिग नयाय प्रणाली तो तक उचित है यो समय कुछ गल्तिया हो सकती है तो कहां इस न्याय प्रडाली में चूक हो जाती है या कौन से व्यक्ति इसमें चूक कर देते हैं तो हम देखते हैं कि अपराद की जाच में पुलिस की भूमी का देखें जब अपराद की जाच होती है तो हो सकता है कि पुलिसमें से यहां पर गलती हो जाए यह कहानी यही ब के पुलिस को व्यवस्थितत तरीगे से उसकी जाज़्ज करना चाहिए और सबसे पहले तो हर व्यक्ति को अपराधी के नौजर से नहीं देखना चाहिए कि यही दोशी होगा संदेह के कि आधर पर किसी को गिरपतार किया तो मारना वारना या उसको प्रताडित करना यह चीज़े तो नहीं वना चाहिए सरकारी वकील वन्यायदीश की भूमिका पढ़ेंगे सरकारी वकील की बहुत महत्पूर्ण भूमिका होती क्योंकि दलील वही पेश करता है यह सरकारी वकील प्राइवेट वकील की भी बात कर सकते हैं कि सरकारी वकील की इसलिए हैं वह मिका है क्योंकि सरकारी वकील जो है वो राज्य की तरफ देश की तरफ से लड़ता है या कभी किसी के पास वकील ही नहीं है तो वह सरकारी सरकारी वकील को कर सकते हैं प्राइवेट वकील का भी न्याय अदीश के पास में लेकिन कई बार आफ यह गलती नहीं कर सकते कि यह तीन नहीं करते हैं न्यायादीश के न्याय को देखकर लोग को इस लगता है कि गलत न्याय हुआ है तो हमारा देश में तो व्यवस्ता है ना जो हमने previous class पढ़ा था अभी जस्त हमने प्रिविएस लेक्चर में पढ़ा था जो नयाय पाले का कि मैं बात कर रहा था तो वहां आमने क्या पढ़ा था हम ने वहां पर पढ़ा था कि जब आपको निचली अदालत के फेशले से आप खुश नहीं है आपको सहमती नहीं हो रही है यह संत लेकिन कभी काम का होता है उपरी अदलत में तो उससे उपरी अदलत में जाते हैं जैसे पिशली छो फिछला पिशली घुषा जो में लेक्ट्टर थे अधियाइ जले पांश पलिका न्याय पहले का में सुधा चला नाम की लड़की के साथ जो गणको रिवा था उसको जो जला डिया गए था उसके सवराल वालोंस हम लों सैंसे देखा कि निचलि अदलत में जैंक दो लेकिन अब आंपर उजाता है फिर उसके बाद और उपर आतया है तब जाकर अखरी में मिलता है तो प्रस सुनवाई क्या होती है किसी का पक्ष नहीं लेते हुए सुनवाई करना यानि कोई गरीब हो कोई अमेरों कोई फरक नहीं पड़ता न्याई सब के लिए बराबर है क्योंकि वेसे भी इस देश में पी आयल जैसी विवस्ता आगर के यह बता दिया था सब्सक्राइब करें तो इस परीचे में हम इन चार अलगलग टॉपिक्स की बात कर रहे हैं और आने वाले वीडियो में आपको एक टॉपिक के ऊपर एक अलगलग वीडियो मिल जाएंगे जो कि बहुत अच्छे तरीके से डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में होंगे आश्या करत वीडियो से कहां तक ट्राफिक इतना ज्यादा है कैसे डूंड है तो डूंडने के दूसरा तरीका हमारे पास में हैं आप हमारी वेबसाइट पर जाएए गूगल पर आप सर्च करिए और यहां पर घबराने वाली बात नहीं यहां पर भी 100% free of cost आपको वीडियो मिलेंगे जो आपको यूट्यूब पर प्रोवाइड होते हैं इंडिया नंबर वन 100% free online educational platform आप जैसे ही सर्च करोगे आपको यह पेज खुलता हो दिखाई देगा अब इस पेज में आपको देखना क्या है यहां पर आपको जाना नीचे कर अब को हरेक्तीर के नाम के नीचे लिखा अब का वा ऑच नंव आपको उस वाच नौव पर क्लिक करना जैसे आप वाच नौपर क्लिक करोगे वेसे ही जो है दूसरा विंड Kell opinion हो जाएगा जहां पर आपको देखने को मिलेगा हर एक टीचर जो प्राइब क्लिक यहां पर आप कर आपको मिल जाएगी तो आप प देह तो आप तो तुरंद आपका वीडियो चाल हो जाता है और आप सीक्वेंशभी देखपाओगे तो क्या क्या दोस्तों सिक्वेंश में देखने से ही सारी चीज़ समझ में आएगी और नोट्स जरूर बनाए क्योंकि बहुत जरूरी है आपकी एक्जाम के पॉइंट ऑफिसे क्योंकि अगर आप नोट्स बनाके पढ़ोगे अपने हाथ से तो ज्यादा अच्छे से आप सक्सेस्फुल हो सकते हो और टॉप भी कर सकते हो हमारा यहीं उद्देश है कि आप सब्सक्राज बाहरवी तक के सभी विध्यारतियों को ओनलाइन प्लेटफॉर्म पर हिंदी और अंग्रजी माध्या में दी जा रही है दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो बहुत अच्छे लग रहे है तो कॉमेंट सेक्शन में लिख करके अपने अनुभव जरूर शेर करें और हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद थैंक्यू बेरी मच्च